हमें आगे बंडे से पहले धिश के नमबर वन कारिक्रम में बात करेंगे आज की चर्चा के मुद्दे की विपक्ष की सीटे बड़ी अब संसत चलेगी हां अंगामा भी बड़ेगा ये पहला आज का मुद्दा है सयोगियों वाली मोधी 3.0 में भी क्या बड़े फैसले हो पाएंगे ये जनता जनारदन के मन में सवाल है दोहजार चौबिस से राजनीती के मिजास के बदलाव का दौर शुरू हुआ है कोकि अभी तक हमने फूल मिजॉरिटी वाली सरकारे देखी थी लेकिन अभी एक गड़बंदन सरकार है और करप्शन के खिलाव कड़े एक्शन का दौर जारी रहेगा ये भी बड़ा मुद्दा है चनता जनारदन है मेरे साथ उनके लिए जोर्दा तालिया आपका बिनंदन है मेरे साथ रोहन गुपता है भारतिय अंता पार्टी से जोर्दा तालियों के साथ उनका बिनंदन करिए नेता परवक्ता है नेता परभकता थालिया, दल्शकों के लिए और इस मच पे आसीन, हमारे मेहमानों के लिए लेकिन इस चर्चा की शुरुबात करते हैं अमीग जबही सबसे पहले शुरुबात आप पीसे कर लेते हैं ये सियासत 360 डिग्री वाली है लेकिन ऐसा लग रहा है कि आपको शुरुबात से ही कुछ भा नहीं रहा है कभी राहム जी कहते हैं कि यह सरकार नहीं चलेगी कभी खडग़ी कहते हैं कि सरकार जदी गिर जाएगी जब कहते हैं बोनी खराब हो तो अंजाम क्या होगा देखे देश की जनता जानती है कि नरेंदर मोदी का ये जो तिसरा रिजीम है ये आंधरा और पटना कंटोर्ड रिमोट सरकार है हमारा सवाल क्या है समाजवादियों का जिस दिन पार्लिमेंट का सेशन होगा कि नरेंदर मोदी जी ने इविन हमारे नितिश बाबू ने आंधरा ने जो कास सिंसस की बात करी है देश को हम उस्तरफ ले जाना चाहते हैं इस देश में सबसे चरम पर जो बेरोजगारी है कि युवा जो ताकत है भारत की जिस 60% युवा ने इस देश को बनाया वोट किया नरिंदर मोदी जी को तीसर रिजीम दिया उसके पास युवाओं के लिए रोजगार की ना कोई पॉलसी है ना शिशा के लिए कोई करकम है न अनातिका में कास्यों की द्रूरत तयार है पेश की ने की जाती है यूजे समझ में या रहा है एक प्रश्च नहीं कि आप बोलते कुछ है और करते कुछ है जब देश की सते पर जाती कर जंगना होगी जाती पर अधारी इस देश की जंता को गिना जाएगा आप कहते हो ब्रहमर 5% है हम कहते हैं उनकी अबादी जादा है उनके हाँ गुर्बस जादा है छत्रियों में बि हमारा यह कहना है इमानदारी के साथ इस देश में जातीकर जंगना करवा के जिसकी जितनी आबादी है उसकी वेल्थ का आंकड़ा हो उसके पास मकान है नहीं है शिक्षा है नौकली नहीं है अगर वो कहीं भी कमी है तो यह कराया क्यों नहीं करनाटा के अंदर रिपोर्ट मंत्री को देखा है जिसमें एने सी सूपर बावर होती थी और 2004 से 2014 के बीज में एने सी को बनाया गया था लेकिन ये रिमोट कंट्रोल वाली सरकार है जनता दल्य उनाइटिट के परवक्ता साथ जवाब दीजिए ये बिहार से रिमोट चलेगा इसका संसद में लागू करेगी उसके लिए जिम्मेदार है और देश को आगे बढ़ाएगी उसके लिए जिम्मेदार है विपक्ष देश को गुमराह करदा है जिस तरह चुनाओं में गुमराह कर रहा था अभी भी गुमराह कर रहा है अभी मेरा पुरे देश में राहुल गांदी डेटा पचा गए खा गए पता नहीं अधि ज़ंगन्ना होई थी वो गॉर्स आस तक उस पर जवाब दिगे थी तेलंगना में करा लीजिए हिमाचल में करा लीजिए कहीं नहीं चुप है आपकी जहां जास समर्थन वाली सरकार हैं वहां भी करा लीजिए जैसे पंजाब बोल रहा है जातीगत जनगन्ना या जात से जादा पिछड़े और को सबलता नरेंद्र मोजी की सरकार निया 29 मंत्री सिंदुस्तान में पिछड़े जातियों का लेकिन राजनीती तो अपने तरीके से चलेगी लेकिन राजनीती का मतलब यह तो नहीं है कि अगर कोई चुनी हुई सरकार है आप बार बार बोलें मतलब फॉरन मीडिया में इंटर्व्यू दिया राहूल जी ने और यह कहने का प्रयास किया कि यह सरकार तो गिर जाएगी मतलब आप इंटरनाशनल मीडिया को इंटर्व्यू दे रहे हैं मोदी अपने जातिगत जनगरना की बात के कही और मेरे को पैनलिस जद्यू के प्रवक्ता है उन्होंने बहुत ही एकदम सीना ठोक कर बोला कि जातिगत सर्वे हमने बिहार में कराया ओबी सी एस्टी का रच्षड भड़ाया हम भी थे उस सरकार में और हमारे होने के बाद तब आ अपको अपडेट कर देती हूं जातिगर सर्वे कराना हुआ एक सेकेंड जूप कर यह ना जब हो गया हमने और बीसी एस्टी का रच्षड बढ़ाया वह जूट लान चैनल यहां किश्ड़ों के खिला कर दिया कर देदि नितीश कुमार ने अतीपिछड़ों को अरक्षण दिया नितीश कुमार ने अतीश्ड़ा आयोग जा पनाया जी जांच के लिए इसामाज में पोलिकल इस्टिति का दिए किया बात कर रहा है अपने जवाद या लाव जिस जवाब दीजिए लाम जी यह नियुक्त लिए अब मेरादेल निएक एकरपेर सबोने आपके बीच में रोग दिया में अपी बोले आपी प्रश्ण का उत्तर निया मेरे बोला कि जब चुनिवी सरकार है 290 वाली सरकार है तो उसके गिरने के सपने आप क्यों देखना है आप की पास नंबर भी नहीं है अगर मैं मानू आप बिहार को भी तोड़ ले अपने पास ले जाए तब भी सरकार नहीं बना पाते हैं आप लोग देखिए हमें किसी को तोड़ने और जोड़ने का कोई शौक नहीं तुमिर काहे किया रहे थे रहोजी सुनिये सुनिया पूरी बात सुनना चिख लीजिए लेकिन जिस तरह से और अरसस इस इनको एहंकारी बोल रही है जिस तरह से आरससे इनको सबक तिखा रही है इनके ही पैरेंट और जिसन हमें कहने कि कुछ और आपने बड़ा धैरे दिखाया इसके लिए आपका बिनंदर है जी लेकिन बात यह कि बार बार अभी शुप्रिया श्रिनेज जी ने भी कहा कि पहले तो राहूल जी थे अभी तो प्रहांका जी चुनाव लड़ रही है जीत के आएंगी तो वह मेंबर होंगी पहले तो मन में है ऐसा इनके एक डाउट है कि अब आप वो नहीं कर पाएंगे तो आप दराके रखना चाहते थे अमीजी किसी को दबाने की बात नहीं है लोग तंतर का पर्व पूरे देश ने बहुत-बहुत सफलता से उसको मनाया है जिस प्रकार से चुनाव संपन हुए परिणाम जो भी हाता है अमीजबे देश का जो जनादेश है सबको उसको स्विकार करना चाहिए चुनाव के पहले जब यह इंडी गडबंदन बना उन्होंने दावी कि कि 295 हमारी सीटे आएंगी वो नहीं आई उसके ओपर कोई सवाल नहीं उठा और दूसरी एक चीज हम आपको मुबारक उननीस सो नवाची से 2014 तक अमीजबी जितनी भी सरकारे बढ़ी उससे ज्यादा सीटे इस सरकार की आई है फिर भी इनको लगता है कि इनकी मॉरल विक्ट्री है तो मैं धन्यवाद देना चाहूंग ऐसे विपक्स को कैसा विपक्स हर सत्ता पार्टी को मिल कि जिसकी 50 से 99 सीट आने पर भी अपनी मॉरल विक्ट्री उसको दिखाई देती है